नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे बहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर जीरा की गाउं लोंगे दिवाउं में अक्टिवा सवार एक नौचवान की ट्राली से हुई टकर नौचवान की मौके पर हुई मौत पठानपोट के मिर्थल रोड पर हुई एक सड़क हास्ते में एक व्यक्ति की हुई मौत पुलिस जाच में जुटी खुश्यारपर पुलिस ने गत दिनों गाउं मेवा वियाना में हुई एक बजूर की किसान के गतल के मामले को सुलचाया दो आरुपियों को किया ग्रिफ्तार और अब हल चल विस्तार से जीरा के गाउं लोंगे दिवा के नस्दीक उस समय एक दर्दनाख हासा घटित हो गया जब एक एक एक्टिवा सवार नौचवान की मिट्टी से भरी ट्राली से टकर हो गी इस दोरान नौचवान की मौके पर ही मौत हो गी इस समन्द में जानकारी देती हुए मिरतक नौचवान गुर्प्रित के रिष्टेदारों ने बताया कि वे अपनी एक्टिवा पर सवार होकर अपने खेट से गाउं की तरफ जा रहा था इस दोरान सामने से आ रही तेज रफतार मिट्टी से भरी ट्राली के साथ उसकी टक कर होगी जसकारण नौजवान एक्टिवा से नीचे खेट में जा किरा जिसे मौके पर मौजूद लोगों ने उठाया और सेवल अस्पताल जीरा में पहुंचाया जहां डॉक्टरों द्वरा उसे मरत घुशित कर दिया गया जीरा से हल्चल के लिए सतीश विच की रिप का देते सी है एक्सिदेंट का देनल होया है कि अधिया लड़के दी टैथ हुए यह की एदा नाम सी और किनी उमर सिया दी गोपी कि अधिया लोग कि व्मोंटारी से यह प्वांटे लोंगे इसमें राघु लूग आसे आप अधिया के अधिया धिक अधिया है के आपके ए गभाटे अधिया अधिया नागर दी सी षिझागindi का प्लाइज बाहिए आंधिए यह इसके नाशी नेक लोगे आधिया शी पठानकोट के मिर्थल रोड के नजदी के एक दर्दनाक सड़क खासा हो गया जिसमें एक व्यक्ति ही मौत हो गई तो वहीं सूतरों से मिली जानकरी के अनुसार मिर्थल रोड के पास काड रहा शेत्र में वाहन धुगत ना ग्रस्त हुआ और तुरंत ही व्यक्ति को पठानक पचने की ने जानकरी ने लंद्ध शांठेसों कि व्यक्त की मौत हो जुकी थी उन्होंने कहा कि फिलहाल मरतक के परीज्वनों को शूचित कर दिया गया है वहीं पुनिस वराहासे के कार्नों की जांच की जा रही है अलाद भी सिए नी रहे गया है अलाद एट ते उड़े नहीं पाहिए। एपटा रोगु सएड़ आदेवे इनना पढ़ाबा बोडी किस आल कुछी सिए लेगे। प्रश्ब्सक्राइट भी उदोपज को शेंड़े लेगे। गत दिनों हुश्यार्प के थाना दसुहा के अधीनाते गाउं मेवा मियानी में एक बज़ुर्ग किसान का कुछ अग्यात विक्ति दौरा तेसर हत्यारों के साथ कतल कर दिया गया था और अब हुश्यारपर पुलिस की और से किसान के इस अंधे कतल की गुथी को सुलजाल गया गया है वो पुलिस की तरफ से इस हत्याकान को इंजाम दिने वले दो नौजवनों को कबू कर लिया गया है और आगे की जान शुरू करती गयी है तो वहीं स्थानिक पुलिस लाइन ग्राउंड में एक प्रेस वारता को संबोधित करते हुए एससपी सुरेंद लांबा ने बताया कि पांच मई को दसुवा की गाउं मेवा म्यानी में किसान जोट सिंग का उस समय कतल कर दिया गया था जब वे अपने खितों से वापिस घर जा रहा था लेकिन जब पुलिस की और से मामले की गहनता से जांच की गी तो यह बात सामने आई कियुक्त घटना को गाउं मेवा म्यानी की एक ग्रती सिंग गुरपाल सिंग वासिय श्री अमरिसर साहिभ लिया निवसी गाउं मेवा म्यानी और हिम्मद सिंग वासिय July हर्गोविंदपुर की और से उंजम दि जिस कारण इसी रिंजिश के तहत गुरपाल सिंग ने अपने साथी के साथ मिलकर जोज सिंग का कतल कर दिया इस मौके पर सस्पी लंबा ने बताया कि पुलिस ने लग लग पहलियों के अधार पर मामले की जाट शुरू की तो यही कारण रहा कि पुलिस से जल्द ही कातिलों तक पहुंच गई जिए कि तान पता हैगा कि पांच तरीक नों एक मेवा मैनी पिंट चे एक बुजूर्ग किसान जोज सिंग दा कतल किता गया सीगा ते इस केस चे जड़ा हैगा साथी टीम ने बड़ा प्रॉपर तरीके नाल इन्वेस्टिकेशन कर दे हुए ते सड़े स्पीडी सरभी द्वाईया जी डी एसपी साब जगदीश राइजी ते सी आई दी टीम एसचो दस्वा सारे ने मिलके जड़ा हैगा इसनों विटेन 24 आर्ट ट्रेस किता ते क्योंकि ब्लाइंड किस सीगा जोदों इंसिडिन्ट होया जदों जोज सिंग अपने टिकेश नूं बड़ा इन्वेस्टिगेट करेवे सारा टेक्निकल तरीक नल टे हुमन इंटलिजेंस दे नल टे बात चे पता लगया कि दो बंदे जड़े हैगे इस केस इनवालड हैगे जिन्हा नगो आरेस्ट किता गया नाम गुर्पाल सिंग ते हिम्मत सिंग निकला गुर्दवारे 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 ग बढ़ गया सिगा ते इना नू उस चीज ते अत्राज सिगा डिसीज नू ते जो इना ने अत्राज किता अपनी ब्रदर दी वाइफ दे नाल ते गुर्पाल सिंग दे नाल ते इना ने उस चीज नू जड़ा हैगा ओफेंस उस चीज दा मन्या हैगा ते मन चरंजिस रख दे लोगसबा चुनावों के चलते जहां पूरी भारत में आचार सहीता लगी हुई है तो ही आए दिन गोलियां चलने के मामले सामने आ रहे हैं जिसका ताजा ममला चीरा की गाउं संतु वला में सामने आया है जहां कुछ हतियार बंद लोगो द्वरा रात के अंधिरे में एक घर में सरे अम गोलियां चलाईगी जिस कारण एक नौचवान खायल हो गया इस समंद में जानकरी देती हुई पारिवारिक सदस्यों ने बताय वहां लगे सीसी टीवी कैमरों में कैथ हो गई इस घर्टना के दोरान एक नौचवान की हाथ में फायर लगा है जिसे फरीत पोट के इस्पताल में भरती करवाया गया है तो वहीं परिवार की और से उच्छ पुलिस प्रशासन से इंसाफ की गुहार लगाई जा रही है त प्रशा जी ए मेरा ही मकान है कारपेंटर दा में कामकार दा राती क्रीबन पौने के दाह वजे आके गेट खड़काया गया वहाई दित्ती गई जदो गेट खोल लिया नाली फैरेंग शुरू होगी या जी मेरे शोटे पाई दे रहने वज्जे या जी वो पीपकोड दाह पाला थे सानुताय कोई समझी नहीं आई के की बन गया साथे ना अचानकी बास अन्यवा फैरेंग करू कारती जोदो गेट खोल लोग का देठाल पाई जावे जो भी आप बांदीकार वाई है ना तकी थी मैंता सरकार तो यह मांगा मेंने इन साफ मेलना चाहिए था तो ज अर शोवर कोछ निए यह पहले ने चाहिए लोग मेरे पेन दी जाए तो भी खड़ी यह उच्छा जावे शारें तो जी यह ना इना कोई वेर ने कोई व्रोध हैं आप दी करतें आते खाने अचाय ने कोई आतनी कोई दात नी तो आव जमें तुम जूरी करीं देखाई थ सब्सक्राइब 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 ते एना चीजना ते ना थपाई जाए परशाचा न लो भी गाहा आसते कही है जी कारवाई ना होगे कहते एना कहें रहा है तानवाज जी तो रात करीब सटेदस ग्यारे मजे तला मिले से की सदर थाने जी रादी पिसनों पर फिसन तॉले पेंड कोई फायर में पर लिए और प्लीस सोसे ते मक्यते चलेगी सिकी उपता लगया भी को रंजीत चाहा दाना अदा बंगार दे करेकोश बंदे उन्ना दे ना पराने ना लोकसभा श्यत्र खडूर साहिब से आमाद्मी पाटी के मीदवार लाल चीट सिंग भुलर चुना प्रचार के लिए विदानसभा श्यत्र जंडियाला गुरू में पहुंचे इस जोरान उन्होंने कहा कि वर्षे 2022 के विदानसभा चुनावों में लोगों ने 92 विधायकों को जिता कर आमद्मी पाटी की सरकार बनाई थी और अब लोग मुख्यमंत्री पंजब भगवन सिंग मान की कामों को प्यार दे रही हैं उन्होंने कहा कि खडूर साहिब शेत्र में माज़ा मालवा और द्वाबा तीन धर्थियों क मेल होता है यहां की नौचवान बच्चे विदेशों का रुख कर रहे हैं और कुछ गलत संगत में हैं इस शेत्र के लोगों को रोजकार के लिए इंडरस्टरी की जरूरत है अगर लोग अपनी वोटे उन्हें दी तो वे जीत कर इस शेत्र में इंडरस्टरी लेकर और ये प्यार मुख्य मंत्री बंजाब भगवन सिंग मांद्वारा लोग हित्मे के एके कामों के बदले मिल रहा है विए उन्हों ने कहा कि पंजाब के प्रतेक वरक के लोगों का हालचाल जानने वाले बिजली फ्री करने वाले बसों का किराया माफ करने वाले लोगों को अच्छी सुविधाई देने वाले और महला क्लेनिक का काम करने वाले उमीद्वार को ही लोग जेताएंगी इस मौके पर आप उमीद्वार लालचीत सिंग बुलर और कैपिनेट मंतरी हर्भजन सिंग इतियों को शहरवासियों की और से समरीती चिन भिंटकर सनमानित भी किया जंडियाना गुरू से हल्चल के लिए अशुनीश शर्मा की रीपो सब तों वटी दिल का चीज आए देचे माच्या मालवा द्वापा तिने तर तिंगांदा मेलूंदा द्रियास सतलों यते ब्यास उदा भी संगम हुंदा हरी के अले द्रियादे में चाहिए बड़ी जर खेई तर तिया किर्पा बापे नानक दिए इस तर ती लेए परमात यते अंडस्ट्री दी बड़ी वडी लोड या साथे नौजवान बच्चे बच्चियां बेरिजगार तो रे भिर रहे या वदेचान नूपा जरे या जदो हसी एते अंडस्ट्री लाके आवांगे बच्चे आनू का मिलूद बच्चे थे कमाते लगणगे आरे लगणग गल्त रस्तियां तो सिते राते पहनगे जड़ा वदेचान नूपा जरे या जड़ा तर्याई एरिया बड़ा तगड़ा जों आपा तुर्णियां सल्तार पुर्लोदी कपूर थले तो मुंडी मोड बोहिंदवाल साब घुलूर साब फिर साथा हरीके आजंदा हरीके आग मेरा जड़ा पटी अलगा होदे वेचे सब रहातों लेके मुठ्या लेता कर पाइं चाली किलूमेटर बान लागे दा पान टोटके तुछे बने बड़ा नक्सान हो जांदा बना देवेच भी याराय करता नक्सान हो जांदा ए वास्या सेंटर दे क्योंकि यह ते काट तो रपिया चाहिदा बान जंगा बने इडिया लाइस दी सरकार बांदे हो दास मेंबर पारलीमेंट बढ़के सब तों पहला काम ए बान जड़े यह ते पत्तर दी दवार बढ़ा के मजबूत दवार बढ़ा मांगे ता जो बान ना टुटे ते ओधे बाद जड़ी द्रियाम डिश्दी बाद असी घमीन सरकार बून बढ़ी जड़ी अक्वैर करांगे जो लाके मने रेट उपिजार्दा ओ रेड़ देगे किसानदानों ओक्र मेन पत्र शंटल लाके जखरीतांगे किसान नादी चमीन पाचू कारपाचन गे किसानदी रोठी बाचू नाल चिननाच अमरिसर के पाउश एरिया जहां नवजोज सिंग सिद्धू का घर भी है होली सिटी इलाके की लोगों ने इलाके का रास्ता बंद कर कोलोनाइजर के खिला फरोश पर दर्शन किया इस मौके पर इलाके की लोगों ने बताया कि होली सिटी की अंदर गुरुद्वरा साहिब बना हुआ है जिसे लेकर गुरुद्वरा प्रबंधक कमिटी की और से रास्ता बताने के साइन बोर्ड लगाए गे थे जो वहां के कोलोनाइजर तवरा उतार दिये गे हैं उन्होंने कहा कि जिसके बाद दोबारा साइन बोर्ड लगाए गे थे वही उन्होंने कहा कि ये बोर्ड गुरु घर के थे ना कि किसी के प्रचार के थे जो कि सीधे तोर पर बेद्वी की गी है उन्होंने कहा कि कोलोनाइजर द्वारा गुरुद्वारा साहिब का पानी भी होली सिटी के सीवरेज सिस्टम में नहीं पढ़ने दिया गिया वे उन्होंने कहा कि इस कालोनी में उन्होंने अपने घर बनाई हैं जिनके वे मालिक हैं उन्हें बताया कि कॉंग्रसी नेता गुर्जी सिंग वाचला उनकी बात सुनने आई हैं और उन्होंने उन्हें विश्वास दिलाया है कि इस मामले का जल्द हल किया जाएगा। और जो भी इनसान गलत पाया गया उसके खिलाब कार्वे की जाएगी। अम्रिसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रीपोर्ट कि मामला जिए प्राव लिए सिटी कलोनी है जी इते ना मदब रेजिडेंट रहें थे ने और पिछ्छे गुरू का रहें उदा बोर्ड लाया सी ना दा मनना है कि बोर्ड जड़े इते कलोनेजर उन्होंना कोई कि सधार वड़ता है उन नहीं सारा रस्ता रोगता ब्लौ करके टार्नलाता सो और दो जड़ी कलोनें देंधर एक ससाथ लागनें लागनों सारे इंदे फोना है कि जाकर रस्ता कला ड़ोग बच्चे ने जाना सारे ने ओना जौने जड़ें सो मैं आकिन रुकेश्ट किती ह कि जड़ी ताड़ी को मांग गया है वो तुसी अपनी श्कैयत कर दो पुलिस ती देख लेगी ते अपने गुरुकार दैड़ा जड़ी आरस्ते आम लोग क्यों कि रही से बहुत बड़ी कलों नहीं है पच्चेयाने जाना होना को दोफ्रोक है मैंने रुकेस्ट किती को तु क्यों करना को नधी करने कि वर्मेशन काम मैं नशाया मैं डिकरने करने क्यों नहतार जूआ है थाथ और देखे गुष्टवारा शेवें पाशाइदा सेरी हर्क बिन पाशाइदा है जो प्रावत तर्थी आए वोली सीडी दे अंदर गुर्दवारा शाब जडी पेंडम बाल दी जमीन देदू देंदर अधाजी तक्रीबन सौ साल तो भी प्राणय जड़ा गुर्दवारा साब बने आए ते गुर्दवारा प्रबंद कमेटी ने थे जड़े आप बोड लगाए सी गुर्दवारे दा अरस्ता दसनवास ते ओवी संगत दे कैन ते दूरों संगत हो दी या अजका यूट्यूब चैनल या होर चैनल दूरू संगत काफी जोड़ दी या कीरतनों दाया या तवर द लाए सी ओदे लिख्या भी यह हो ही सरी दालत साब पोली सिडी तेन दिन पहलों लगाए इना ने बिना दस्यों यो बोड जड़े या पूट दे ते उस तो बाद फिर नमें बोड लगाएगे काल शामी महाराई दी अरदास बेंती करके लगाएगे पी चलो इना नुसमत बख्षन महाराई भी होजा गल्त काम ना करना सरकारी जगा दे उपर लगे ये बोड ते एना ने बोड जड़े या राद दो टा इवज दे क्रीब साड़े वलों दी चोरी करकी लेगे कि जे तो बोड ही लेगे या ते साटा दी चोरी होया संगर दास बोड ते इना महारा लॉंचिंग सामरों में यंग सिंगर गुर नजर चठा बत और चीफ केस्ट शा मिल हुई इस दोरान उन्होंने रस्मी तोर पर इस दमदार एक्सवी को लॉंच किया लॉंचिंग सामरों में मुख्य महमान गनमाने और ग्रहकों के पहुचने पर उनका ढोल ताशे के साथ गरम जोशी से स्वागत हुआ जिसके बाद मुख्य महमाने डिलर्शिप के एमडी रमनी खॉंडा गौरव चोपड़ा और उनकी परिवारिक स्तदस्यों की उपस्तिती में एक्स यूवी थी एक्स ओ से परदा हटाने की रस्मदा की हालांकि इससे पहले युवा गायक और लेटेस्ट गीतों के साथ खूब समाबंधा इस अफसर पर गायक ने प्रबंदकों स्टाफ और ग्रहकों को एक्स यूवी थी एक्सो की लॉंचिंग पर मुबारक बाद भी दी साथ ही साथ हुनने उनके साथ की एक भी कटा इस दुरान प्रबंदकों की परिवारिक स् में श्विता हंडा, महक चोपडा, दिनकर महिंद्रू, अनीता चोपडा, प्रवीन हंडा, एस्वी हंडा और गीतल चोपडा के इलावा कंपनी की एसम धूरवी मायूर और समूस टाप वा ग्रहक भी मौचूद रही जाल अंदर से हल्चल के लिए कैमरामें दविंदर की पोड़ी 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 मैं जनुरिली दसा मैं हुने गड़ी जो बाहर निकलेया तर मंदर सर लोही गाल कहारे सिया थिए इस सेग्में दें अंदर जिनियाभी गड़ी आना एदिछ बैकि मैं किसे इस सेग्में दी गड़ी जो बैठा एव भाई नीड देरी अगार और वैसे मेरे कोल भी आज तो पांच-छे साल पहला एवस एवन आज थे अवड़ी फाइव फाइवंड़ तर किता था में हिदराना था किता एक्सपिरियंस ए बहुत एक्सपिरियंस है सर देखो साधी ट्राइलिंग एननी जाधा शो उस्ते आल आलो की टचुड वाई ग गड़ी चाल की सिगे हो और फिर अप्ग्रेड किता था सही लेकिन मैं अब अप्ग्रेड करन तो बादना में पच्छता है और हजे भी असी जद कंपेर कार देया ना कि यार एक्सपिवी फाइवंड़ेड साड़ी जाधा कमफटेबल सी आई रिली लव महिंत्रा कार्स औ पिसले कुछ साल ना तो जिनना ड्रास्टिकली इनना ने अपनी टेक्नी टेक्नी टेक्नोलोजी चेंज किती है गडियां जदी था रहाई एक्सवी 700 आई मैंनो लागदा महिंत्रा दी रूप रेखा ही बदल गये बिल्खुल एट गल गटी थी सिंगुंट एज गुर नज नेक्स्ट पाजी वाई गुरुजी दी मेर नाल मैं अपना शो स्टार्ट किता जी मैं दो चार साल पर लाए क्रॉस ब्लेट देना तो अपना शो बना ऐसी गा फिर अधूबाद मैं हमेशा सोचा थी गा कि जिद दन शुरू करूँआ अपने ना तो करूँआ गुर नजर सेम कॉंसेप्ट है जी सारे आटिस्टां दे मेरे नाल क्लाबरेट कर दे है ते ओदेच होन तक मैं आपना गाना कन्वर पाईदा जसी गिल पाईदा और अखिल सच देवा भाई है एक स्टेबिन वीरा और बहुत सारे आटिस्ट है जो अधे अंदर है साटा एक लेटेस ग होंगा पर डगली क्लाबरेशन एदू भी वड़ी होगी दो लेना होता है जी बहते है ना बहते है ना आसू मेरे बहते है ना जब वो हमसे कहते है ना दोस बनके रहते है ना लोकसभा चुनावों के चलते केई नितावा कारे करता एक पार्टी को छोड़कर दूसरी पार्टी में शामिल हो रही है इसी के तहट जालंदर के वस्ती मिठ्वों के सभी आटो चालक कॉंग्रसी पार्टी और कॉंग्रस प्रत्याश्री चरंजी सिंग चन्नी द्वारा क उस मौके पर उन्होंने कहा कि उन्हें बहुत खुशी है कि लोग उनकी कारियों को ध्यान में रखकर उन्हें अपना पूर्ण सैयोग दे रहे हैं और कॉंग्रस पार्टी में शामिल हो रहे हैं जालंदर से हल्चर के लिए कैमरामेंन सुदेश भगत की रिपोर्ट हर रोज लगा तार स्वेर तो शामता के कम चलदा रह दा है कोई के दा जी तुसी मेरी आंगर वाड़ी वाड़ा दे तनका बदा इसी तूसी मृटे मिल दी तनका बदा इसी एस तरह दे बहुत लोग कर रहे हैं उसे लड़ी दे विच अज मेरे पास मिठू बस्ती चों बहुत नौजवान आये हैं जेडे केंड़े जैसी थ्री विलर चलोंदे हैं ते तुसी थ्री विलरा दे उस टैम जेडे पराणे बकाये सी एक्स दे माप कीते सी ते सानो पुलीस ने उना दिनाज करे आती है मनोथा सुआगद करणने घ्रजबता कि अरुजान सारा दे उते इसे तरह आ चलता रहे ह। दो कि जिनाद डे माप वहही है विजिली दे जिनादय कर आप आनि दे एस थान आध याद कर आके तुसी इसटारी काम हो जबोंगे न पुल्हे कि जिद्र नाड़ी का अखिल भारतिय दुर्गा स्थैना संगठन की यार से मावंगला मुखी जनती प्राचीन शिव मंदिर दुमोरियपुल रेलवी रोड चालंधर में सोल हैं मैई को बड़ी श्रधा पूर्वक एवम धुमधाम से मावंगला मुखी जी के उपासक श्री श्री 108 स्वामी सिकंदर जी महराज की अध्यक्षता में मनाई जा रही है इसी समंध में शहर के गणमानी व्यक्तियों को मावंगला मुखी जनती में आमंतरित करने ही तू निमंतरन पत्र प्रदान किये जा रहे हैं जिसके तहत चारंदर लोकसबा सीट से कॉंग्रेसी प्रत्याशी वम पूर्व मुख्यमंतरी चरंजी सिंग चन्नी, कॉंग्रेस जेला प्रधार अजिंदर बेरी, श्री दीवी तलाव मंदिर कमेटी की कोशाधिक्ष पविंदर बहल, म्टम इंडुस्ट्री के मालिक रमन शर्मा, आपनेता बॉवी धल और आचीव धिंग्रा को संपर्क भ्यान की टीम में शामिल अश्वनी जादव, अमित कुप्ता, आयुश जादव, कमल मलोतरा एवम अंकुर मलोतरा ने निमंतरन पत्र प्रधान किया, जोरान सभी नेताओं एवम समा सेवियों ने संपर्क अभ्यान की टीम को ये विश्वास दिलाया कि विव बंगला मुखी जनती में पहुंच कर माथाट एक माक बंगला मुखी जी का आश्रवात प्राप्त करेंगी। चाल अंदर से हल्चल की रीक केमरामेंट सोदेश भगत की रीपोर्ट। इनिविटेशन दिता है मैं अपने आपनों तालपा की समद है के मैं भी मा मंगला मुखी जी यागदे वीच शिर्कत करांगा तो मैं सारे नों बेंती करदा है कि आओ अपना इस महा यागदे वीच शामल होईए ते दी रावन की बताईए ते मां मंगला मुखी दा अशीर शिस्तनातन धरम सभाश्री गीता मंदिर मॉडल टाउन में अनपूर्णा हाल गीता मंदिर चेरिटेवल डिस्पेंसरी मॉडल टाउन में न्यू इंस्टालेशन ओफ डेंटल चेर वर रविंदर खुलर मेमोरियल गीता मंदिर मॉडल सीनियर सेकेंडरी स्कूल मॉडल अधीब कुमार ने दैनिक सवेरा की मुख्य संपादक शीतल विच को इस कारेक्रम में मुख्य तिति आमंत्रेत करने ही तू निमंत्रम पत्र भिंट किया। इस मौके पर प्रधान विजे खुल्डर ने बताया कि 10 मई को प्राथे 11 बजे अनपूर्ना हाल और गीता मंदिर चेरिटिवल डिस्पेंसरी में न्यू इंस्टालेशन ओफ डेंट्रल चेर की शुरुवात दैनिक सवेरा की मुख्य संपादक शीतर विच के कर कमलो से जालंदर से हल्चल के लिए केमरामेंन सोदेश भगत की रिपोर्ट जान शेक्ति प्रदी कमार जी जे कि पिछले साताथ में नेदियां जडियां मंदर विच उप्रब्दियां हो यां ओदे वास्ते जड़े दोतन प्रजेक्शू कीते गये सी ओदे अगरी कंप्रीशन सेर्मनी है ओदे वास्ते इनां जिर शीतर जीनु चीफ गयाश दे अंगन्दे वेच उदे नागिरेशन होईगी इस दे नाली एक बहुत वड़ी कनौपी लगी है डबल हाइट दी जो कि शीरे हनमान जी मंदर प्रभुदाम जी दे मंदर दे सेंटर जड़ी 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 किता गया बहुत वड़ी एक अपना अमंक जड़ी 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 जड जो प्रालयान नाह एनाने सानो नमीचेर लिया किदिती, ओचेर ज्विज इनाह आए लिग टीसरा साधा प्रजेक्ट है, अपना रविंदर फुल्ड़ मेमोरियल, Gita मंदर सीनेट्स केंडी स्कूल देविच उच देविच, साधे अपना 1180 देविच, माता उशय देविच आ लाइबरेरी बनान वास्ते बेंती किती जी बहुत देर दा पेंडिंग वर्ग सीगा वह भी इस नमी जड़ी साथी इलेक्टिट प्रमेटी है इना शेवा सिद्गा सारे ने जॉंट यहना ने बड़ी मेनत करके वह अपना लाइबरेरी कंप्लीट किती है उस दी जड़ा कुली वश्ता किती गई है सारे उत्ते जिन्ने आये होई गैस्तों के चाहे साथे मंदर मेंबर सहबान हैं चाहे साथे शेयर दे डोनर्स है चाहे अपना शेयर दे प्रमिनेंट सिटीजन यड़ी जानगे सारे ने खुला सदा दिल दे हां कुछ कार्वी प्रिंट कराए है जेकि एसी सारे दे प्रमिनेट बंदे निकार करके चाहें ताकि इन्वाइट करके सारे उत्ते साथे पोंचो अजी आज भी बेंती कर दे हैं कि गीता मंदर जेड़ा एक शेयर दा नामी मंदर है देवीता आतबाद एक एस लाक्य की शान है वो दी तो आड़े आनना होर श सारे आना वाले सजिनादा भी जिनन काड किसी कारण साथे को लो क्योंकि टाइम शाट आ नहीं पहुंच सके ओनान को असी माफी मंगा एसी ओना भी खुला सथा दिन्या ताकि आगे साथे फंक्शन दी शोबागा गीता मंदर माडल टाउन सिरी सनातर दन सबागा गीता जैसी किशन धनी शेद्व शक्ति पेच्ष्री देवी तलाव मंदर के पावंध दर्बार में सब्ताहिक भजन संद्या का योचन किया गया जिसमें बाल वयुवा गाईकों ने माभगवती की महमा का गुनगान कर वबस्तित भक्तों को जुमने पर विवश कर दिया इस मौके पर गायक विजे कोड़ानी गनीश वंधना को गाकर इस भजन संद्या की शुरुवात की जिसके बाद वीनु सहगल गुपाल पांडे बीनी सावरिया चंद्र कनिया डोली राजे शर्म और मिनाक्षी ने माभगवती की महमा का गुनगान कर वबस्तित भक्तों को मंत्र मुक्त किया इस जोरान कोशा ध्यक्ष पविंदर बहल मांच संचालक बलदीवानंत और रमन शर्म ने आई हुई भजन मंडलियों को मा की चुनरी दे कर सनमानित किया जालंदर से हल्चल के लिग कैमरामेंट सुदेश भगत की रीपोर्ट का यहां जाता है अन्यस्नों को मां दे किया हर प्यार पर दिल को तोड़ाना जाता है किया हर प्यार पर दिल को तोड़ा यहां जाता है भाई आपनों को पुरिकत में चोड़ा यहां जाता है चोड़ा यहां जाता है है पैसा को तोड़ा यहां जाता है फिस दिस भी अ सबसे हब师 इस अरह से कईउ भर्छे के एहा है कि दिल बैखे है यह ज़ी दिल में जीदा रभी बैखे है बेल सीरे में कि अनमाल कोई दिल जीदी मेरा काथ की नहीं कि दिल बैखे हैं दिल द्रै कि दिल जीदी में हुआ घ्री जीदी दोगाना मेरा रष्ञा धन करूं मेरत बाहे हुद्रा मेह का पीदेड़े पल बिच्तार रभा मेरे जाना । आप दूका वाला किसे भी न वोया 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 अरा बंत में हल्चल की गतिविधियों पर एक नज़र फिर से जीरा के गाउं लोंगे दिवा में एक्टिवा सवार एक नौचवान की ट्राली से हुई टकर नौचवान की मौके पर हुई मौत पठानपोर के मिर्थल रोड पर हुई एक सड़क हासे में एक व्यक्ति की हुई मौत पुलिस जांच में जुटी फश्यारपर पुलिस ने गत दिनों गाउं मेवा मियाना में हुई एक बजूर की किसान की कतल की मामनी को सुलचा है दू आरुपियों को किया ग्रिपतार इसके साथ ही अब तक एक दिविधियां समप्थ होती है और तासा चानकरी के लिए देखते रहे हल चलो कर दो